Hello and welcome to Desi Pataka मैं हूँ आराधना आपके साथ। दोस्तों बिग बॉस के घर के अंदर क्लास लगी रणवीर शौरी की। रणवीर शौरी ने जो कुछ भी सना मकबूल के लिए बोला था, वो पूरी तरीके से गलत था। और अब ऐसे में यहाँ पर रणवीर शौरी की क्लास लगाई। लेकिन बहुत तेज है मेकर्स और ना सिर्फ़ रणवीर शौरी की उन्होंने क्लास लगाई, सना मकबूल को भी लपेटे में लिया। बहुत ही बैलेंस तरीके से यहाँ पर anil kapoor जो हैं वो बोलते हुए नज़र आए। क्या हुआ है, कैसे हुआ, चलिए बताती हूँ weekend ka vaar की अपडेट। लेकिन अगर नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाएँ। bigg Boss के घर के अंदर anil kapoor ने जो कुछ भी ये रणवीर शौरी सना मकबूल के पीछे से उनके बारे में बोलते हैं उस पर चर्चा की और उन्होंने रणवीर को बोला कि आप जिस तरीके से इसके लिए बोलते हैं वो गलत है और आपको ये नहीं बोलना चाहिए। अब ऐसे में यहाँ पर anil kapoor ने सिर्फ यही नहीं किया, क्या है ना भाई, सीधा सीधा तो आप रणवीर शौरी को बोलोगे नहीं, आपको थोड़ी तो बटरिंग करनी पड़ेगी, लेयरिंग करनी पड़ेगी, तो वो लेयर करी उन्होंने। और उन्होंने सना मकबूल की भी क्लास लगाई कि सना, तुमने एज शेमिंग की है, वो तुमसे बहुत सीनियर है, तुम जब लड़ती हो तो तुम बिलो दी बेल्ट चली जाती हो, तो भाई सामने वाला बोलेगा तो इधर वाला भी बोलेगा ना यार, है? पर ये तय था, मैंने कल भी अपने रिव्यू में कहा था कि ये होगा ही होगा, ये लोग दोनों को लपेटेंगे। ये खाली रणवीर शौरी की क्लास लगाकर ये दिखाना बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि रणवीर शौरी गलत है, है ना, क्योंकि वो तो इनके फिक्स फाइनलिस्ट हैं ही हैं। आपका इस पर क्या रिएक्शन है? आपके अकॉर्डिंग anil kapoor को सिर्फ रणवीर की क्लास लगानी चाहिए थी या दोनों की लगानी चाहिए थी? कौन ज्यादा गलत था? कमेंट्स में आप जरूर लिखें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।